Good morning, seventh class. I hope all of you are doing good. So, beta, in this video, I am going to explain you lesson number 17 of your literature book, Prithviraj Chauhan Part 1, given on page number 123 of your literature book. बेटा आपने एसएसटी में Prithviraj Chauhan जी के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, टीवी में भी कहीं ना कहीं देखा होगा, तो समझाना शुरू करती हूँ। अब देखिए क्या बता रहे हैं, इंट्रोडक्शन में क्या दिया हुआ है कि जब हम इतिहास के पन्ने पलटते हैं और बारहवीं सदी के बारे में जानते हैं तो हम घोर के सुल्तान मोहम्मद गौरी के लोगों को लूटने और मारने की कहानी पढ़ते हैं। उसकी सबसे बड़ी इच्छा यही थी कि उसका देश दुनिया का सबसे अमीर देश हो और सब उसको सोने की चिड़िया के नाम से जाने। उस समय भारत देश को इसी नाम से जाना जाता था। अब इस लालची की नज़र दिल्ली की गद्दी पर थी, जहां Prithviraj Chauhan जी, जो एक बहादुर योद्धा हैं, थे, बैठे थे। अब इस कहानी में हम पढ़ेंगे कि किस तरह Prithviraj Chauhan अपनी हार का बदला लेते हैं और मोहम्मद गौरी को हरा देते हैं। So I'm starting with part one. अब मोहम्मद गौरी बोलते हैं कि किस तरह उन्होंने खूब उन्नतिशील राज्यों को लूटा है, पर जैसा खजाना दिल्ली में है वैसा कहीं नहीं है, और अगर वो दिल्ली को लूट लेते हैं तो उनका देश दुनिया का अमीर देश हो जाएगा और सोने का राज्य कहलाएगा। यह बात सुनकर उनका मंत्री बोलता है कि शासक को याद रखना चाहिए कि दिल्ली का शासक Prithviraj Chauhan है, जिसका युद्ध में मुकाबला नहीं किया जा सकता। उनकी बहादुरी के किस्से इतने हैं कि उन, उनको हराना बहुत ही मुश्किल और असंभव सा काम है। मोहम्मद गौरी मंत्री की बात सुनकर कहते हैं कि वह इस चैलेंज को लेंगे और देखेगा कि क्या Prithviraj Chauhan सच में एक अच्छा योद्धा है। और इतना कहकर वह अपने कमांडर इन चीफ को दिल्ली की तरफ जाने की तैयारी करने को कहता है। अब ये खबर Prithviraj Chauhan तक पहुंच जाती है। दूत आकर Prithviraj Chauhan को बताता है कि घोर का सुल्तान मोहम्मद गौरी दिल्ली पर हमला करने की तैयारी कर रहा है। इस बात दूत की यह बात सुनकर पृथ्वीराज चौहान कहते हैं कि उसको हमला करने दो, हम इतने भी कमज़ोर नहीं कि हम लुटेरे से डर जाएँ। यह युद्ध प्रिय नीति के साथ खेलने वाले हैं और उनको किसी का भी डर नहीं है। घोरी दिल्ली पर आक्रमण करता है और दोनों के बीच में युद्ध छिड़ता है। अंत में गौरी की बड़ी अपमानजनक हार होती है और फिर उसको पकड़कर Prithviraj Chauhan के पास लाया जाता है और उसका, उसको सिर झुकाने और दया की भीख भीख मांगने को बोला जाता है। मोहम्मद गारी इस बात को मानता है कि दिल्ली पर आक्रमण करने की गलती उसने की और वह इस बात की माफ़ी चाहता है। उसने सुना है कि हिंदुस्तान के राजा का दिल बहुत बड़ा है और वह अपने दुश्मनों को माफ़ कर देते हैं। पृथ्वीराज जी कहते हैं कि उसने सही सुना है। हम बिना हथियार वाले इंसान पर हमला नहीं करते, चाहे वह उनका दुश्मन ही हो। वह उनको माफ़ कर देगा, बशर्ते वह कभी भी दोबारा उनके राज्य पर हमला करने की भी सोचे ना। मोहम्मद गारी इस बात का वायदा करता है और वह उनको नुकसान पहुँचाने की कोशिश कभी नहीं करेगा। उसी समय Prithviraj Chauhan जी के कोर्ट के जो कवि थे, चाँद बरदाई, बीच में बोल उठते हैं और कहते हैं कि महाराज, मैं सिर्फ आपके कोर्ट का कवि ही नहीं हूँ, बल्कि आपका दोस्त भी हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि घोरी को माफ़ नहीं करना चाहिए, बल्कि उसको मृत्युदंड देना चाहिए। Prithviraj Chauhan जी उनकी बात सुनकर कहते हैं कि वह उनकी भावनाओं को समझते हैं, पर उन्हें ऐसा लगता है कि हर इंसान को अपनी गलती सुधारने का मौका देना चाहिए, इसलिए वह घोरी को माफ़ी का इनाम देना चाहते हैं। अब घोरी घोर वापस लौट जाता है और वह अपने बुरे तरीकों को नहीं छोड़ता है। वह बार बार षड्यंत्र बनाता है ताकि वह दिल्ली के खजाने को लूट सके। जल्द ही पृथ्वीराज की बहादुरी के किस्से संयोगिता, जो जयचंद की बिटिया थी और जो उस समय कन्नौज के राजा थे, उनके कानों में आती है। वह बिना देखे उनसे शादी करने की ठान लेती है। उस समय जयचंद और Prithviraj Chauhan के रिश्ते अच्छे नहीं थे। जयचंद ने राजपूत राजाओं के ऊपर अपनी श्रेष्ठता दिखाने के लिए राजसूय यज्ञ करने का सोचा। पृथ्वीराज जी ने इस बात को स्वीकार नहीं किया और इस तरह इन दोनों के बीच दुश्मनी की शुरुआत हुई। अब अगला पार्ट स्टार्ट होगा बेटा, सीन जो कन्नौज के जयचंद के कोर्ट का है, जहाँ वे अपने सिंहासन पर बैठे हैं।
जयचंद की इच्छा थी कि वह स्वयंवर समारोह का आयोजन करेंगे, जिसमें वह Prithviraj Chauhan को छोड़कर सब राजाओं को आमंत्रण देंगे। जैसे ही संयोगिता को यह बात पता लगी, वह अपने पिताजी से बात करने गई। संयोगिता अपने पिताजी से कहती है कि वह Prithviraj Chauhan जी को अपने दिल में जगह दे चुकी है और उसने यह निश्चय किया है कि वह उनसे ही शादी करेगी, इसलिए वह स्वयंवर में Prithviraj Chauhan जी को भी बुलाएँ। जयचंद यह बात सुनकर गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं कि वह उनके दुश्मन से शादी नहीं कर सकती। यह बात सुनकर संयोगिता कोर्ट छोड़कर अपने कमरे की तरफ चली जाती है और आगे कुछ करने का सोचने लगती है। आखिरकार वह अपने एक दूत को पत्र देती है और वह पत्र Prithviraj Chauhan जी को सौंपने को कहती है, जिसमें वह अपने प्यार का इजहार करती है और उन्हें स्वयंवर समारोह में आने का निमंत्रण देती है। दूत वह पत्र Prithviraj Chauhan को देता है। Prithviraj Chauhan वह पत्र पढ़ते हैं और पत्र पढ़कर बहुत खुश होते हैं। वह उससे कन्नौज वापस जाने को कहते हैं और संयोगिता से उनका प्रपोजल मानने की बात बताते हैं। जब तक जयचंद स्वयंवर की तैयारियों में व्यस्त हो जाते हैं और पृथ्वीराज का अपमान करने के तरीके सोचते हैं। जयचंद अपने मंत्री को पृथ्वीराज का पुतला बनाने को कहते हैं और उस पुतले को महल के दरवाजे पर रखने को कहते हैं ताकि स्वयंवर में आने वाले सब देखें कि उसने पृथ्वीराज को अपना दरबान रखा है। यह खबर Prithviraj Chauhan तक पहुँच जाती है। पृथ्वीराज को यह खबर सुनकर बहुत गुस्सा आता है और वह यह निश्चय करते हैं कि उसे सबक सिखाएँगे। इसका नेक्स्ट पार्ट है बेटा, वो आपका नेक्स्ट चैप्टर है, तो वो जब नेक्स्ट, अम, वीडियो अपलोड करेंगे तब आपको क्लियर हो जाएगा। तो I hope आपको इतना लेसन समझ में आ गया होगा। हमने बहुत बड़ी Prithviraj Chauhan जी के बारे में पढ़ा है, सो बहुत ज़्यादा मुश्किल चैप्टर नहीं है, एसएसटी से ही रिलेटेड है, सबको पता भी है। सो इसकी जो बुक की एक्सरसाइज है अभी अपलोड कर देंगे, तो I would request everyone to please complete books exercise in the book itself. Thank you so much. God bless you all.